साथियों, उत्तर प्रदेश के बारे में एक बात हमेशा कही जाती है, कि एक ऐसा प्रदेश है, जिसने देश को सबसे जादा प्रधान मंत्री दिये. ये यूपी की खुबी है, लेकिन यूपी की पहचान, इस पहचान को लेकर केवल इस दाइरे में ही नहीं देखा जा सकता. यूपी को छे साथ दसकों तक ही सीमित नहीं रखा जा सकता. ये ऐसी धर्ती है, जिसका इतिहास काला तीत है, जिसका योगदान काला तीत है. इस भूमी पर मर्यादा पुर्शोतम भगवान राम ने अवतार लिया, भगवान स्री कृष्ण ने अवतार लिया, जैन तर्म के 24 में 18 तिर्थंकर उत्तर प्रदेश में ही अवतरित हुए थे. आप मद्यकाल को देखे, तो तुलसिदास और कभिरदास जैसे युगनायकों ने भी इसी मिट्टी में जन्म लिया था. संत्र अविदास जैसे समाज सुधारक को जन्म देने का सौभागय भी किसी प्रदेश की मिट्टी को मिला है. आप जिस किसी भी खेत्र में जाएंगे उत्तर प्रदेश के युगदान के बिना उसका अतीत, बर्तमान और भविश अधूराही दिखेगा. उत्तर प्रदेश एक ऐसा प्रदेश है, जहां पग पग पर तीर्थ है, और कण कण में उर्जा है. वेदों और पुराणों को कलम बद्द करने का काम यहां के नईमी शारण्य में हुआ था. अवद छेत्र में ही यहां अयोध्या जैसा तीर्थ है, पुरवांचल में शीव भक्तों की पवित्र काशी है, बाबा गुरणात की तपो भुमी गुरणपूर है, महर से भुगू की स्थली बलिया है, बुंदेल खंड में चित्रकुट जैसी अनंत महिमा माला तीर्थ है, और तो और तीर्थ राज प्रयाग भी हमारे यूपी में ही है, ये सिलसिला यहां नहीं रुपता है, आप कासी आएंगे, तो आपकी यात्रा सारनात के बिना पूरी नहीं होगी, जहां बगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था, किसी नगर में तो हम अभी उपस्तिती है, पुरी दुनिया से, बहुत दस्रत दालू यहां आते हैं, आज तो पहली इंटरनेशनल फ्राइट से लोग यहां पहुचे भी है, अलग-अलग देशों से लोग, जब कुशिन अगर आएंगे, तो स्रावस्ति, कोशम भी और संकिसा जैसे तिर्थ भी जाएंगे, इसका स्रे भी उपी कोई हिस्से आता है, स्रावस्ति में ही जैन तिर्थंकर संभवनाज्जी का जन्वस्तान भी है, इसी तरह अयोध्या में भगवान रिशब्देव और काशी में तिर्थंकर पार्षवनार्थ और सुपार्षवनाज्जी इनकी भी जन्वस्तिली है, याने यहां एक एक स्थान की इतनी महिमा है कि कई कई अवतार एक स्थान पर हुए है, यही नहीं हमारी गवडव साली महान शिक गुरु परंपरा का भी उत्तर प्रदेश से गहरा जुडाव रहा है, आगरा में गुरु का ताल गुरुद्वारा आज भी गुरु तेग बादुर जी की महिमा का उनके शावर्य का गवा है, जहां पर उन्होंने आवरंजेब को चुडवती दी थी, आगरा का ही गुरुद्वारा, गुरु नानक देव और पिलिभीत का छटवी पात्साई गुरुद्वारा भी गुरु नानक देव के ज्यान और उपदेशों की विरास्ता संजोय हुए है, इतना सब कुछ देश और दुनिया को देने वाले यूपी की महिबा बहुत बड़ी है, यूपी के लोगा का सामर्थ बहुत बड़ा है, इस सामर्थ के हिसाब से ही यूपी को पहचान मिले, उसे अपनी इस विरासत को आगे बढ़ाने के लिए आउसर मिले, इस दिशा में हम काम कर रहे हैं